नॉलेज पार्क, श्कूल, श्कूल फॉर कॉलिटी और इनिवेटिव एजुकेशन, एंबा कंस्ट्रक्शन, अल तैप्स ओफ बिल्डिंग्स, हाउस, शॉप, हाजी बिल्डोर्स, आइंड डॉलपर्स, ब्यूटिफुल होम फॉर सेल वित ओल फेसिलिटिटिटिटिटिटि की गई, मराटा समाज की और से बसोकलान सिटी के को स्वमी मट में छत्रपती शाहु महराज मराटा सेवासंग संगठन की स्थापना की गई, इस संगठन के प्रसिडेंट राजु भोसले, वाइस प्रसिडेंट आमेंगीरी जागिरदार, सेकेटरिर लक्षमन रॉक अपला होती है, बिना संगठन के कोई भी समाज आगे नहीं बढ़ता, इस उद्देश से ये संगठना बनाई गई है, इस तरह से सदानाद बिरादार ने कहा अंत्रिक मौल्यों का सही अर्थ में पालन करने वाले महान राजय थे, छत्रपति शहो माराज, तो उन्होंने क्या सोचा कि इस देश में जो भोजन समाज है, जो दबा हुआ पिछडा समाज है, तो सामाजिक और आर्थिक रूप से पीछे गिरा हुआ जो समाज है, उस समा की फेसिलिटी की, तो इस भोजन समाज को उन्होंने ऊपर लाने के लिए एक बहुत बड़ी सामाजिक क्रांती की, उस महान राजय का जो दुरुष्टी कोन है, उस दुरुष्टी कोन को, उस महान राजय के ही नाम से, हम एक संगटना यहाँ पर स्थापित किये हैं, तो उस संगटना का नाम है, राजर्शी छत्रपती शाहु महराज मराठा सेवासंग, बसव कल्याण में महात्मा बश्वेश्वर ने भी शोशित और पिछडे समाज को उपर लाने के लिए बारावी शत्मान में शाहमाजिक क्रांती की, तो वो भी आदर्श हमारे सामने हैं, यह शाहु महराज का भी आदर्श हमारे सामने हैं, और उस संगटना का हमने यहाँ आज उद्गातन किया है, आज से हमारा संगटने का कारे प्रारम हुआ है, और इस संगटना के यहाँ पर आज इस कारे करम में उपस्तित हमारे अध्यक्ष राजू भोशले जी, कारे अध्यक्ष लक्ष्मन राओक अपनूरे जी, हमारे उपाद्यक्ष लक्ष्मन राओक यह हमारा संगटना है इस संगटना के सभी पदालीकारी आज यहां पर हम उपस्तित है हमारे गुरु इस पवित्र हमारे समाज का यह जो गुरुस्थान है गोसावी मठ इस पवित्र मठ के हमारे गुरु आधरणिय श्रीमान जगदिशगीर जी जागिरदार इनके हातों से पवित्रा अमृत हत्स से आज हम इस संगटना का उदगातन किये हुए हैं और ये संगटना बहुत देशिय संगटना है सामाजिक आर्थिक शैक्षणिक राज की विकास होना समाज का कोई भी समाज अगर आगे बढ़ना है तो उसको संगटना भोड़ ज़िए बिना संगटन करेंगे और उस आधार पर हम इस संगटना किये हैं आज इसका उदगातन हुआ है समाज को आगे बढ़ने के लिए समाज को मजबूत करने के लिए ये संगटना का उद्देश है हम केवल मराठा समाज ही नहीं पूरे भोजन समाज को भी हम मदद करेंगे आगे आने के हमारे सामने हैं